नेक्स्ट हम मूव करते हैं जो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि Revenue Deficit क्या है। तो अभी नेक्स्ट टू स्लाइड में आपको क्लियर कर दूंगा कि fiscal deficit क्या है और revenue deficit क्या है। इसको देखने के लिए पहले तो हमको पता करना कि revenue deficit और fiscal deficit में डिफरेंस क्या है, क्योंकि काफ़ी बंदे कंफ्यूज करते हैं इसमें कि दोनों में डिफरेंस क्या है, समझ ही नहीं लगता है क्या है क्या नहीं होता। तो revenue deficit को अगर हम डेफिनेशन में देखें तो ये नेट अमाउंट रिसीव्ड होती है जिसमें हम अपने एक्सपेंडिचर को माइनस करते हैं और एक्चुअल में हमें क्या रिसीव हो रहा है। हम इसको ना एक एग्जांपल की तरह देखते हैं कि मान लीजिए जो पहली पिक्चर में आपको मुंगेरी लाल, आपको तो, तो सबने पढ़ा होगा मुंगेरी लाल के सपने जो एग्स की एक स्टोरी थी। तो मुंगेरी लाल अपनी वाइफ को बताता है कि आज वो सौ रुपया कमाएगा और सेवेंटी फाइव रुपीज़ का उसका खर्चा होगा, तो उसके पास शाम को टोटल पच्चीस रुपये बच जाएंगे जिससे वो मूवी देखने जाएंगे। ठीक है जी। तो ये मुंगेरी लाल का एक सोच है जो कि गवर्नमेंट की सोच है जब वो बजट प्लान करती है कि हाँ मतलब ये सोच है, ये सोच के चल रहा है कि हाँ ये कर रहे हैं कि यार इतना हमें बचत हो जाएगा, एक तरह का स्पेकुलेशन होती है कि हाँ ये हो जाएगा, बट जो सोच होती है वो एक्चुअल में नहीं होता है। तो वहाँ पे कुछ ना कुछ डिफरेंस होता है। तो मान लीजिए वहाँ पे केजरीवाल साहब आ जाते हैं, वो बोलेंगे बेटा जी सुनो, मैंने आपका ऑडिट करवा लिया, मुंगेरी लाल का ऑडिट हो गया, अब हमने शाम को देखा है कि आपने जी आपने तो बोला था सौ रुपया कमाओगे, अभी आपने नब्बे रुपये कमाए हैं, और आपने बोला था कि आपके सेवेंटी फाइव रुपये खर्च होंगे और आपके खर्च सारे सेवेंटी रुपीज़ हुए हैं, तो जी आपके पास तो बीस रुपये बचे हैं जी। मुंगेरी लाल की सोच थी कि हमारे पच्चीस रुपये बचेंगे, आप पच्चीस रुपये मूवी देखने के लिए जाना, बीस रुपये की टिकटें तो आती नहीं है, पच्चीस की आती हैं, तो कहीं पे गड़बड़ आ जाएगा। तो इसका मतलब क्या है कि मुंगेरी लाल ने सोचा था कि सौ रुपये कमाऊंगा और पचहत्तर रुपये खर्च करूंगा, पच्चीस रुपये बचेंगे, बट एक्चुअल में क्या हुआ है जो केजरीवाल जी के ऑडिट में आया उसमें है कि नब्बे रुपये उसने कमाए हैं और सत्तर रुपये उसने खर्च किए हैं और बीस रुपये बचे हैं। तो जो टोटल सोच में और एक्चुअल में डिफरेंस है, जो बचत का एक्चुअल नेट नेट बचत का कितना खर्च, जो डिफरेंस है उसको हम revenue deficit कहते हैं। कि मुंगेरी लाल जी ने सोचा था कि हमारे पच्चीस रुपये बचेंगे, बट एक्चुअल में उनके पास जब रियलिटी में आता है तो बीस रुपये बचते हैं। तो टोटल दोनों में डिफरेंस कितना है वो पाँच रुपये का। तो जो पाँच रुपये हैं इसको revenue deficit कहते हैं कि हमने क्या सोचा था और एक्चुअल में क्या हुआ, कितना हमने सोचा था कितना हमें Revenue बचेगा, कितना बच रहा है, एक्चुअल में कितना बच रहा है, उन दोनों में जो डिफरेंस है उसको revenue deficit बोलते हैं। Revenue deficit बुरा होता है, ये अच्छी बात नहीं है। मान लीजिए कि कोई भी चीज़ हम सोच रहे हैं कि हाँ ये चीज़ नहीं है, आप बोल रहे हैं कि हम महीने के लास्ट में हम सौ रुपये बचा लेंगे, बट बच पचास रुपये रहे हैं, तो कहीं ना कहीं आपका मिसकैलकुलेशन हुआ है, कहीं पे आपका सोच में और आपका जो एक्चुअल में डिफरेंस हुआ है।
अगर तो कोई आपका जब आप घर में कमाते हो पैसे, अगर कोई वैसे ही मतलब ऑफ द रोड कोई हो जाता, कुछ एक्सीडेंट हो जाता, वो डिफरेंस आ जाता, वो तो एक तरह का मतलब नेचुरल चीज़ें हैं। बट अगर आपका ये कंटिन्यूसली ये revenue deficit रहा है तो कहीं ना कहीं पॉलिसी में प्रॉब्लम हो सकती है। तो revenue deficit गवर्नमेंट कोशिश करती है कि revenue deficit को कम से कम किया जाए, इसलिए टैक्स पेयर को ज़्यादा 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 इंक्लूड करने की कोशिश कर रहे हैं गवर्नमेंट। जो अभी एक परसेंट एक्साइज टैक्स लगाया है गोल्ड पे ऊपर, तो ये भी इसी में एक एक स्टेप है कि हम जो ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स कलेक्शन करें और जो revenue deficit है वो कम हो सके। अगर हम नेक्स्ट स्लाइड पे देखते हैं कि Fiscal deficit क्या है, तो Fiscal deficit को सिंपली पहले आप एक सिंपल लैंग्वेज लाइन में पढ़िए कि गवर्नमेंट के जो टोटल एक्सपेंडिचर होते हैं वो एक्सीड कर जाते हैं उसके टोटल Revenue से, तो जो डिफरेंस होता है उसको हम Fiscal deficit बोलते हैं। देखिए, मैंने पहले बोला था कि लोग कंफ्यूज करते हैं Fiscal deficit को और revenue deficit को। Revenue deficit आपका केवल और केवल जो है नेट Revenue है। नेट Revenue आप कितना जनरेट कर रहे हो और आप एक्चुअल में कितना कर रहे हो और आपका सोच कितना था, उस दोनों में डिफरेंस जो आया है वो revenue deficit है। और जो Fiscal deficit है ये है कि आपका एक्सपेंडिचर कितना एक्सीड कर गया आपके टोटल Revenue कलेक्शन। तो मान लीजिए कि हम इसको एक एग्जांपल की तरह देखते हैं कि ये पहले तो हम देखते हैं कि हाँ ये बुरा है या सही है। जो Fiscal deficit होता है अगर विद इन सम लिमिट रहे, जैसे कि आरबीआई प्रोजेक्ट कर रहा है अगर थ्री परसेंट के अराउंड रहे तो ये कंट्री के लिए अच्छा होता है, ये कंट्री को रिसेशन में नहीं आना देता। ऐसे हम एक एग्जांपल से समझते हैं कि मान लीजिए किसी हाउस होल्ड का एक्सपेंडिचर, जैसे मेरा एक्सपेंडिचर ज़्यादा है इनकम से, तो मैं क्या करता हूँ, मेरे दस हज़ार इनकम है, मेरा पंद्रह हज़ार एक्सपेंडिचर है, मेरे पाँच हज़ार का डिफरेंस आ गया उसमें, तो पाँच हज़ार मैं किस करूँगा, या कुछ फ्रेंड से बारो करूँगा या बैंक से बारो करूँगा। तो बैंक से मैंने बारो कर लिए, बैंक से पैसे बारो करके अगर मैं उसको यूज़ करता हूँ कि कुछ अपनी गर्लफ्रेंड की शॉपिंग के मैं यूज़ कर देता हूँ, तो ये कोई एसेट नहीं बना। एसेट का मतलब है कि उस शॉपिंग करने से आपको फ्यूचर में कोई इनकम जनरेट नहीं होगा उससे। मतलब क्या है कि ये आपने कंजम्पशन में यूज़ कर लिया, कंजम्पशन का जो यूज़ होता है वो उसको आप फ्यूचर इनकम आप जनरेट नहीं कर सकते हो। तो आप क्या होगा, वो पाँच हज़ार मेरा डेबिट राइज करेगा और मैं डेबिट के क्लासेस में आ जाऊँगा। बैंक में वो राइज कर रहा है बट मैं मैंने उस पैसे से कोई भी अपना एसेट क्रिएट नहीं किया जो मेरा वो डेबिट को उतार सके या मेरे को फ्यूचर इनकम दे सके। और अगर गर्लफ्रेंड की शॉपिंग को छोड़ के मैंने एक डोंकी ले लिया होता तो मैं मोटरसाइकिल पे जॉब पे ना जाता, डोंकी पे जाता, पेट्रोल बचता, जो पेट्रोल का बचत होता तो वो मैं अपने सेविंग अकाउंट में जमा करवाता, तो मेरा एक एसेट क्रिएट हो गया। कहने का मतलब ये है कि अगर हम उसी अगर जो उधार ले लिए हुए पैसे से अगर हम उसको कंजम्पशन गुड्स में लगा देते हैं, कंजम्पशन के लिए लगाते हैं, तो हमें कोई फ्यूचर इनकम जनरेट नहीं होता, जो कि बुरा है। ये बुरी टेक्निक है। अगर हम उसको कोई एसेट में लगा देते हैं जो हमें फ्यूचर इनकम देगा, वो, वो उसके वो चीज़ बढ़िया है, वो लोन लेना बढ़िया है। अगर आप Fiscal Deficit अगर हम बारो कर रहे हैं, आप बाहर से पैसे बारो कर रहे हैं, उससे हम कुछ एसेट क्रिएट कर रहे हैं जो हमें फ्यूचर इनकम देंगे, तो वो बारोइंग बेटर होती है। तो मैं इसको अभी कंट्री लेवल पे हम एक्सपेंड करते हैं कि कंट्री लेवल पे क्या होता है। जैसे हम कंट्री हमारा इंडिया कंट्री है, तो ये आईएमएफ से जब वर्ल्ड बैंक से कुछ पैसे लेते हैं आपका ना Fiscal Deficit को पूरा करने के लिए। तो मान लीजिए अगर मोदी जी सारे का सारा पैसा सब्सिडीज़ में लगा दें, जहाँ गैस सब्सिडी दे दिया, कुछ पेंशन में दे दिया, उससे कोई एसेट क्रिएट नहीं होगा। तो क्या होगा, जो Fiscal Deficit है वो, वो लोन बढ़ता रहेगा, बढ़ता रहेगा, जीडीपी में कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि वो अल्टीमेटली वो कंजम्पशन में गया, उससे कोई इंडस्ट्री नहीं लगा है, कोई रोड नहीं बना है, किसी को जॉब नहीं मिला है। तो इसलिए जो अभी की गवर्नमेंट है, जहाँ इकोनॉमी सर्वे ऑफ इंडिया अभी जो उन्होंने अभी दिया है जेटली जी ने, उसमें यही उन्होंने बार बार इसी चीज़ पे फोकस किया है कि जो जो भी हम उधार लेते हैं या जो जो भी हम पैसे ले रहे हैं, तो इसको कंजम्पशन की तरफ से निकाल के हमने इसको इन्वेस्टमेंट की तरफ लेके जाना है। तभी आपको याद होगा कि नरेंद्र मोदी जी बोले कि कांग्रेस के टाइम पे जो नरेगा के जो पैसे आए हैं उसको उन्होंने सिर्फ सिर्फ और कंजम्पशन में यूज़ किया है। लोगों ने पैसे लेकर उड़ा दिए, खाना पीना खा लिया या कुछ कर लिया, उससे कोई एसेट, स्ट्रॉन्ग एसेट नहीं क्रिएट हुआ, कोई विजिबल एसेट क्रिएट नहीं हुआ। अगर उसी पैसे को जो जैसे नरेगा स्कीम के आए थे, कुछ वाटर शेड बन जाते, कुछ स्कूल्स बन जाते, कुछ रोड्स पक्की हो जाती, तो वो एक एसेट क्रिएट होता जो हमारे आगे और किस तरीके से हमें इनकम जनरेट करवा करने में फ़ायदा होता। तो ये होता है Fiscal Deficit. अगर Fiscal Deficit सिर्फ और सिर्फ कंजम्पशन की वजह से आपका आ रहा है तो ये बुरा है, क्योंकि आपने जो बारोइंग कर रहा है वो कंजम्पशन में लग रहा है। अगर मान लीजिए अगर हम इंडिया की बात करते हैं, वो सब्सिडीज़, वो पेंशन्स इतनी गवर्नमेंट बढ़ा दे, उसको पूरा, उसके लिए एक हमारा Fiscal Deficit जनरेट हो जाएगा, उसको पूरा करने हमने आईएमएफ से पैसे ले लिए, तो वो इंडिया को डेबिट में ले जाएगा। जब डेबिट में ले जाएगा तो जो फॉरेन जो, जो क्रेडिट हमारे का क्रेडिटर हैं तो वो अपनी शर्तों पे काम करेंगे, वो अपनी तरफ से अपनी बातें मनवाने की कोशिश करेंगे। तो ये चीज़ें बुरी होती हैं। तो अगर इंडिया उसी से एसेट क्रिएट कर ले, कुछ न्यूक्लियर प्लांट लगा ले, कुछ लगा ले, उससे वो इनकम जनरेट करेगा, उससे वो डेबिट भी रीपे कर देगा और कुछ इनकम भी अपने लिए जनरेट कर लेगा, कुछ जॉब जनरेट हो जाएंगी जो बेनिफिट करेंगी। तो होप आपको Fiscal Deficit और Revenue Deficit में दोनों में डिफरेंस पता चल गया है। Fiscal Deficit सिंपल होता है, ये कितना आपका एक्सपेंडिचर एक्सीड कर रहा है आपके Revenue से, और जो Revenue Deficit होता है ये होता है कि आपका Revenue में कितना डिफरेंस है, आपकी सोच में और एक्चुअल कलेक्शन में कितना डिफरेंस है। तो हम।